स्वागत है आपको हमारे चैनल बेसिक स्टेडी पॉइंट में आज हम लोग बात करेंगे अरपसी के बारे में पहले हम लोग ने बात किया था कार्बन की संख्यां के बारे में और यह जिसे से कार्बन की संख्यां बढ़ेगी तो नय नय कंपाउंड बनेगी जैसे मैंने करते हैं तो आज हम लोग बात करेंगे जब इसमें इसकी काउंट के बारे में काउंट करेंगे तो आगे क्या होगा तो इसके बारे में हम आज लग बात करेंगे और फंक्सनल ग्रूप को आज एड करेंगे और देखेंगे कि क्या बनता है उसके बाद यह सिंगल बाउंड डवल बाउंड जो दीख रिये ना इसको नम्बरिंग करेंगे जब कंपाउंड बनेगी इस ट्रक्चर बनेगी तो उसमें चलिए बात करते हैं वीडियो में हम लोगों ने सीखा था करवन की संख्यां बढ़ेगी देखें यह से यह से बढ़ेगी तो एक दो तीन यह बात करेंगे मैंने यहां कुछ एक्जामपल लिये हैं आप यहां ध्यान देना देखो आप यहां पर सब में च्छे कारवन है एक दो तीन चार पांच छे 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 अब बताओ कि यह इतने होते हैं हैं होते हैं होते हैं और यह डवल बॉन है तो जैसा कि मैंने बताया था कि जहां आप देखना कि double bond है तो है यहां लगा देंगा ठीक है लेकिन ऐसा नहीं है आप आगे बताते हैं आपको आप जैसे यहां पे confused आप आपको होगे कि हैक्स तो यह भी हो गया यहां double bond है यहां देखो यहां पहला पर double bond है यहां दूसरा कारवन पर double bond है यहां तीसरा कारवन पर double bond है यहां चौथा कारवन पर है तो क्या सभी हैक्सिन है यही doubt हमें clear करना है कि हम इसे कैसे decide करना है कैसे count करेंगे ताकि इसा होता है तो क्या करेंगे हम numbering करेंगे पहले इसको क्या numbering करेंगे उसके बाद देखते हैं क्या होता है numbering में हमको क्या करना है कि carbon की संख्या को हम इधर से भी गिनेंगे इधर से भी गिनेंगे और जहां से यह double bound नजदीक पड़ेगा उसी number को हम यहां पर add करेंगे जिसे देख लो एक दू तीन चार पांच छे ठीक है म पांच छे अब आप खुद बताओ कि किधर से नजदीक पड़ रहा है देखो तो यहां से अगर हम चूनते हैं तो छटा carbon पर आता है double bound लेकिन अगर हम इधर से चूनते हैं तो पहले carbon पर ही double bound आ रहा है इसका मतलब यह है कि हम कह सकते हैं कि numbering किस number पर carbon के किस number पर double bound है तो इन है न डबल बॉंड तो हम तो single bound को छोड़ देंगा लेना हमको double bound तो double bound किस नम carbon नमबर पर carbon नमबर एक पर है क्योंकि इधर से नजदीक पड़ेगा उधर से लेंगे जदर से ज्यादा लंबा पड़ेगा उसको छोड़ देंगे तो निजदीक से कून पड़ रहा है एक इन होगा है समझ गी आप देखो यहाँ पर दिखेंगे एक इधर से गिनो फिर एक दूर तीन चार पांज से यहाँ इधर से गिन यहाँ दूर पड़ रहा है दो चौथा नमबर पर कारश बना रहा है लेकिन इधर से गर करेंगे एक दूर कि 4,5 ,6 यहां तीसरे नमबर पर यह रहा है देखो इधर से काउंट करेंगे यानि कि यह क्या हो गया है दूसरा नमबर पर है तो 2 in हैक स्थी रहा है ठीक है बस कुछ नहीं अव् дополн है बहुत असाद है बस देखते जो देखो इधर से कowं करेंगे एक दो तीन नमबर प्यारा रहा है ठर पांच üçे थी यानि कि दोनों ब्राबर ब्राबर आख रहा तो हम क्या करेंगे हेक्स cha TOI thing ian oia 3 ऐन धी यहां पर देखेंगे एक जबर बाएगे तो इदर से नाज़िक पड़ेगे तो इधर से लहें कि यहां टू jóvenes इधर से लंबा पड़ा है, इधर से नजदीक पड़ा है, तो हेक्स, टू, हम और कुछ नहीं है, और यह सिर्फ हेक्स इन पर नहीं होता है, अफ उस एक्जामपल ले रहे है, आप हेक्स इन पर यहां आजमा लो, या पैंट पर, या हेक्ट पर या ओक्त नॉन डेक किसी भी एपनाओगे लागू करोगे तो यही नियम लागू होगा जैसे मैं लेता हूं यहां पर सी सी अगर इस पर डबल बॉंड कर देता हूं तो कि इधर से ना देख पड़ रहा है एक की नमर पर डबल बॉंड है करबन के एक नमर पर डबल बॉंड है तो क्या होगा प्रोप तो यहां पर क्या हो गया कि प्रोप और एक नमर पर है तो वन इन प्रोप वन इन हो गया यहा यहन्म और दूसरे ओवन्वम प्रसक्राम क्यों नविभ दूसरे आपकी स्थरा फिर् OUT हो गया उसके बार double bond in होगा और हम count करेंगे किसे से देख पड़ रहा है तो एक दो यानि कि इसमें दो-दो है दो-दो double bond है तो क्या करेंगे हम die कर देंगे यानि कि one two और क्या करेंगे अब यहां आप यह बताओ कि double bond किस-kis carbon पर उसका नाम लिखेंगे देखो हो है double bond एक carbon पर है double bond दो carbon पर है तो one कॉमा देखे two यहां दो है तो दो में आप जानते हो die होता है है तो die die हो गया और ine यानि यानि ब्यूट one two die in ठीक है चलो अब इसका नाम बताओ आप क्या है एक दो तीन चार पांच है है ना पहले hex देंगे hex हो गया ठीक है अब बताओ double bond किस carbon पर है किदह से नजदिक पढ़ रहा है तो गिनेंगे एक दो यानि दूसरे पर double bond है फिर तीसरा पर double bond है है ना तो क्या करेंगे इदा नजदिक भी पढ़ रहा है यहां से करेंगे एक दो तीन तीसरा पर आ रहा है तो die हो गया तो die कर देंगे और double bound में जानते हो आप कि in होता है तो मैंने in कर दिया यानि कि hex two three die in मतलब जब भी आपको नामा करन करना है तो नामा करन करने के लिए numbering करना पड़ता है यानि नामा करन करने के लिए numbering करना पड़ता है इसका फॉर्मूला होता है बस आपको यह चेक करना है कि किस दिशा से double bond नजदीख पढ़ रहा है जिस दिशा से double bond नजदीख पढ़ेगा उधर से हम counting करना शुरूप करेंगे बस सीधे बात यही याद रखना पहले क्या करना है कुछ भी रहे कारबन की संख्या काउंट करनी है उसके बाद देखना है double bond कहा है और किस नमबर पर आपकों कारबन के किस नमबर पर आ रहा है उसके according नाम लिख देंगे बस हो गया यही है जहां double double bond रहेगा दो जगा वहाँ डाय कर देंगे जहां triple रहेगा वहाँ try कर देंगे ठीक है यहां आप लोग बताओ यहां यह क्या होगा यहां पर क्या हो सकता है देखो एक दो तीन चार और एक दो तीन चार यहनी कि इधर से नज़ित पड़ रहा है तो कारबन के एक नमबर पर triple bond है तो क्या करेंगे हम पहले स्म gatesण गरेंगे क्या होगा एक दो तीन चार चार क्रवन तो क्या होगा व्यूट है न ओऔर देखो कारबन के किस नंबर पर do triple bond रहे तो किस नंबर पर है एक नंबर पर ह Watts करोंगा यहां पर एक दूंगा उसके बार ट्यृ पिपल और में क्या होता है को पता है ट्रिपल बॉंड में बाई एन होता है मैं आपको दिखाता हूँ है ट्रिपल बॉंड में क्या होते हैं यहां दिखवा ट्रिपल बॉंड में बाई एन होता है ना ट्रिपल बॉंड में बाई एन तो यहां क्या करेंगे ट्रिपल बॉंड है ना तो यहां क्या कर देंगा वन पाइग थाइग तो फाइनल्य आपने यह जान लिया इसका काम जान लिया अपने इसका भी इस काम जान लिया कि डबल बॉंड में कहान नंबरिंग करनी है कहार नज्दीक होगा आप हम बात करेंगा फंग्सनल गृप के बारे में जब जब अभी अपनी ये जना कि carbon के संख्याँ 6 है hex हो गया double bond एक carbon पेहत हो गया hex in one हो गया अगर हम इसमें functional group आइड कर दें तो क्या होगा यही logic है ही अब हम आगे पढ़ेंगे कि अगर हम इसमें देखो आप यहाँ functional group है न ओ-H याद कर लेना आप O-H को all कहेंगे C double O-H O-E कहेंगे और NH2 को amide कहेंगे C N को nitrate कहेंगे ठीक है अगर किसी भी carbon के last में या first में O-H आइड कर देंगे तो all हो जाएगा C double O-H यहाँ आइड कर देंगे तो O-E हो जाएगा अब हम आगे आपको बताएगा पर confuse नहीं होना है मैंने सिर्फ carbon को दिखा इसके अंदर hydrogen 6 पे हुए है ठीक है अगर मैंने यहाँ कहा hex one in तो यहाँ पे इसका structure यह भी हो सकता है यहाँ आप ध्यान देना देखो मैंने क्या किया एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे है ना hex one in और यह भी है hex one in यह सेम यही compound है मैंने आपको यह समझाने के लिए सिर्फ पिया था कि carbon को hydrogen को हटा दिया था लेगे मैंने hydrogen को यहाँ आइड कर दिया है ठीक है तो यह भी क्या है hex in है hex one in है इनमें सिर्फ अंतर यह है जब आप पढ़ोगे ना आगे चलके तो ऐसा देखने को मिलेगा यह नहीं यह सिर्फ पढ़ने के लिए मैंने समझाने के लिए क्या है इसमें आइसा नहीं है कि आप यह कहोगा कि मैंने तो पढ़ा था सिर्फ carbon करबन इसमें तो hydrogen भी मिला हुआ तो confusion नहीं होना यहां देखो एक दो तीन चार पांच पांच करबन है बागी तो hydrogen लगे हुए तो कोई होगा paint यहां पे double bond क्या है दो carbon पे तो 2 carbon पे इन कर दिया two in यहां देखो एक दो तीन चार पांच paint और संख्या क्या है दो तो मैंने two in कर देखो या नि दो नों बराबर है यह रहे जाए रहे बात बराबर है इसमें confusion नहीं होना है इसमें confusion बिल्कुल नहीं अच्छा आप लोग एक मैं लिखता हूँ आप ज़रा guess करना यह मैंने क्या लिखा देखो एक दो कारवन नमबर दो क्या बोलते है एथ है ना एथ बोलते है एथ मैंने लिख दिया यहाँ पर गया सिंगल बॉन सिंगल बॉन क्या बोलते है ए या नि तो क्या क्या मैंने पलस ए या नि ठीक है अगर मैं यहाँ functional group एड कर दूँ तो देखो O.H.мен ने कर दिया आप जिस्ता की मैंने आपको बताया था कि O.H. में क्या होता है O.H. में ओल होता है ना तो अब यहाँ क्या करना है पलस ल ठीक है अब दीखो सबको ऐड कर दो एथ A.N. N.E. को आप गाइब कर दो और अब इसी को मैं explain करूंगा अब यह बताना यह क्या है श्मझ में आया यह वही है ठीक है मैंने सिर्फ क्या किया सी के पास एच टे दिया और सी के पास एच टो दे दिया ठीक है और अच को मैंने अड्ड कर दिया इसी को कहते हैं functional गृूप अगर फांक्सनल गुरुस में एड हो गया है तो जहां देखेगा ओ अच्छ है वहां ओल हो बचाएगा ठीक है तो यह भी क्या है अब इसको कैसे हम गिनेंगे तो एक करबन दो करबन तो क्या हो गया है इसको जरह बताना यह क्या है काउंट करो एक दो कारबन ठीक है तो क्या होगा के है है उनलрах होगा यह बांड कितनी है सिंगल सिंउ पांड है तो क्या होगा इस को हटा देना है अब contribution में क्या है देखो from ऑल्याज में क्या है, फंक्स्नल ग्रूप ओई है ना, तो क्या करना है अब यहां आड़ करो, बहुत आखान है थे कौन कहता है, केमेश्ट्री बहुत कठीन है, देखो, क्या था वहां पर ओई था, यहां पर ओई लूदाल दो, देखो डीवोगा हो गया, यह क्या है, यहां सुझंगे कहां एथनोल क्या है अब मैंने एधनोल हो गया दिखो किंग लुड़ laughy घ्याय जो टीन तरा इक दो तिन तो पहले आख मुंद कर यह कर दो हम बाउंदом की Studie है दूदो बाउंधे तो क्या होगा एक यहинеोगा और क्लिक्त थहया है तो फरा फरकें के लगाट करते जाओ उसमें यहां देखो कारबन के संस्खेंग तुछ मनात mapped प्रॉपल अधिenneल एकिनल प्रॉपनोए प्रॉपनोड ए व। उपिस बढ़ता जाएगा अगर आप किसी कंपाउंड में डबल बॉंड भी हो और फंक्सनल गूरूप भी हो तो कैसे काउंड करोगे यह सवाल है अब चलो इसको काउंड इसको डील करते हैं क्या होगा इसमें वीडियो बहुत लंब हो जाने के बज़ा से मैं यहीं पर समाप्त कर रहा हूं मैं अगली वीडियो लेकर आँगा तो उसमें इसके बारे में हम आगले वीडियो में बात करेंगे और आगले आगले वीडियो में बीदों करेंगे अगर जिसमें ऊ ces Magazine और रहा तो वीडियो बनाके हम अपलोड करेंगे इसके बारे में ठीक है